तो आज हमारे सामने दो हाईली डिमांडेड बाइक्स खड़ी हैं, एक है Vitpilen का न्यू वेरिएंट और वहीं दूसरा है Duke 250 का न्यू वेरिएंट। दोनों ही मॉडल में हम आज आपको Comparison करके बताने वाले हैं, तो आइए देख लेते हैं।
जब 250 सीसी के प्रीमियम सेगमेंट में आप जाते हैं तो आपके सामने दो बाइक सामने आती हैं। एक है ब्लू कलर एडिशन, ये Duke 250 का, वहीं दूसरा है Vitpilen 250 का ये न्यू एडिशन। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों ही की प्राइस में लगभग बीस हज़ार रुपये का फ़र्क होने वाला है। तो चेंजेस क्या हैं वो हम एक एक करके बता देते हैं। पहले तो इसका न्यू वेरिएंट है, ये इसका ओल्ड वेरिएंट है। तो ओल्ड वेरिएंट में थोड़ा सा फ्यूल टैंक जो था वो इसके मुकाबले कम था, तो ये चेंज किया है। वहीं यहाँ पर जो ड्यूक्स है, यहाँ पर आप देख सकते हैं न्यू कलर, इसकी बात कर ले प्राइस की तो दो लाख पचहत्तर हज़ार की आपको पड़ जाएगी ड्यूक न्यू कलर में। वहीं यहाँ पर आपको यार 800 सौ एम एम की लगभग सीट हाइट और एक सौ छिहत्तर एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है ड्यूक में। और अगर हम Vitpilen की बात कर ले तो दो लाख पचास हज़ार की ऑन रोड पड़ जाएगी, 820 एम एम सीट हाइट, यानी कि सीट हाइट इसकी थोड़ी सी ऊंची होने वाली है क्योंकि जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो 180 एम एम Vitpilen का होने वाला है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि स्टाइलिश रेट्रो लुक में ये बाइक आने वाली है यार, जो नेकेड में आपको बहुत ही ज़्यादा शानदार लुक देगी। वहीं दोनों ही बाइक के हम माइलेज की बात कर ले तो ड्यूक देती है आपको 35 के एम पी एल का माइलेज, राइडिंग रेंज देती है 525 किलोमीटर तक की। वहीं अगर हम Vitpilen की बात कर लें तो Vitpilen में आपको लगभग 37 के एम पी एल का माइलेज दे देगी और Vitpilen में साथियों 500 किलोमीटर राइडिंग की रेंज होने वाली है। दो के एम पी एल के माइलेज का फ़र्क होने वाला है लगभग दोनों में। वेट की बात कर ले तो एक सौ तिरसठ किलो ड्यूक का और एक सौ तिरसठ किलो यहाँ पर Vitpilen का, यानी कि दोनों का ही जो वेट है वो लगभग सेम होने वाला है, यानी कि फ़र्क कहाँ पर है फिर। जैसे कि ये फ्यूल टैंक आप देख रहे हैं, एक स्टाइलिश फ्यूल टैंक यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा जो साढ़े तेरह लीटर का है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से ई ट्वेंटी को सपोर्ट करता है, एक स्टाइलिश फ्यूल टैंक है। और यहाँ पर आपको एक बड़ा फ्यूल टैंक यानी कि पंद्रह लीटर का फ्यूल टैंक आपको देखने के लिए मिल जाएगा। एक स्टाइलिश डिज़ाइन है यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से ब्लू और ब्लैक कलर का जो कॉम्बिनेशन है और Duke 250 की बैचिंग है ये काफ़ी बढ़िया लगती है। इंजन यहाँ पर आपको 250 सीसी का मिलता है, 30 बी एच पी की पावर, 25 एन एम का आपको टॉर्क देगा और दोनों का इंजन सेम होने वाला है। और यहाँ पर आपको एक लिक्विड कूल्ड देखने के लिए मिल जाएगा और रेडिएटर है बड़ा यहाँ पर, तो कूलिंग का सिस्टम बढ़िया है। वहीं Vitpilen में भी आपको बड़ा रेडिएटर देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पर hasqvarna की बैचिंग है, जैसा कि इनका ब्रांड है, और मडगार्ड कवर अप है, डब्ल्यू एफ एक्स के सस्पेंशन है, लेग गार्ड यहाँ पर छोटा सा आपको देखने के लिए कुछ इस तरीके से मिल जाएगा। वहीं इसमें भी आपको W F X suspension forty three M M के देखने के लिए मिल जाएंगे। और यहाँ पर आपको ऑरेंज कलर के एलॉय व्हील देखने के लिए मिलेंगे और ये जो ब्लू कलर की डिज़ाइन है मडगार्ड पे ये काफ़ी बढ़िया लगती है। और यहाँ पर आपको ब्लैक कलर के एलॉय व्हील और ब्लैक कलर की मडगार्ड में डिज़ाइन देखने के लिए मिलेगी। फ्रंट का लुक जो है वो राउंड शेप में आपको देखने के लिए मिलेगा। डी आर एल और एलईडी लाइट्स देखने के लिए मिल जाएंगी। एएचओ के साथ प्रोजेक्टर हेडलाइट्स देखने के लिए मिल जाएंगी और जो लाइट हेडलाइट वो कवर अप है। यहाँ पर आपको एक देख सकते हैं जो लाइट है, डीआरएल तो यहाँ पर भी है, लेकिन जो लाइट्स है वो आप देख सकते हैं कुछ इस डिज़ाइन में होने वाली है, तो ये अपने आप में थोड़ा हट के लगती है, ये आप देख सकते हैं। एलईडी लाइट्स हैं, दोनों में ही प्रोजेक्टर लाइट्स हैं, तो जो फ्रंट का लुक है वो इस तरीके से। असिस्टेंट स्लीपर क्लच दोनों ही बाइक्स में आपको देखने के लिए मिल जाएगा यार। तो लुक्स बढ़िया है। डिफरेंस है कुछ इनके फंक्शंस में, और डिफरेंस कहाँ कहाँ है आइए और देख लेते हैं। तो ये जो मीटर आप देख रहे हैं इसका, यहाँ पर आपको एक फुल्ली डिजिटल मीटर देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ आप देख सकते हैं सिंगल हैंडल बार है, बीच में लगा है मीटर, और जब आप इसको ऑन करेंगे तो कुछ इस तरीके से सारे ही फंक्शंस ऑन हो जाएंगे। Engine check, traction control system, ABS का साइन, यहाँ पर आप देख सकते हैं वाटर टेम्परेचर बारह हज़ार आरपीएम तक इसमें शो होगा। और क्या क्या बता रहा है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको टाइम बता रहा है, एबीएस का साइन बता रहा है, ऑडियो बता रहा है, रियर का एबीएस ऑन है, यहाँ पर वाटर का temperature, neutral gear shift indicator, यहाँ पर आप देख सकते हैं जो सारी ही नेसेसरी फंक्शंस हैं यहाँ पर वो बता देगा आपको। तो ये चीज़ है साथियों। या टॉप स्पीड की बात कर लें तो लगभग 150 किलोमीटर तक की टॉप स्पीड चली जाएगी। इंजन का किल स्विच है और हैजर्ड लाइट है, यहाँ से आप ऑन कर सकते हैं गाड़ी को जिस तरीके से। और यहाँ पर ये जो बटन आप देख रहे हैं इससे आप क्या कर सकते हैं, जैसे कि बाइक की इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं, एवरेज फ्यूल कंजप्शन देख सकते हैं यानी कि रेंज, और यहाँ पर क्या क्या फंक्शंस है जैसे कि ट्रिप मीटर की इन्फॉर्मेशन आप देख सकते हैं, और यहाँ पर कुछ सेटिंग्स हैं जो आप कर सकते हैं यहाँ पर। तो ये चीज़ होने वाली है। यहाँ आप देख सकते हैं चाबी जो है वो कुछ इस तरीके से आपको देखने के लिए इसमें मिल जाएगी साथियों। और वहीं अगर हम इसके Vitpilen की आइए बात कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको हैजर्ड लाइट भी मिल जाएगी। Vitpilen की बात कर लें तो यहाँ पर भी आपको वही मीटर देखने के लिए मिलेगा, थोड़ा सा छोटा लग रहा है देखने पर, हालांकि है वही साइज़ का, लेकिन यहाँ पर सिंगल हैंडल बार है। और जब आप इसको ऑन करेंगे hasqvarna की बैचिंग आएगी बनी हुई, water temperature, engine kill switch मिल जाएगा, यहाँ पर देख सकते हैं इंजन का साइन मिल जाएगा। न्यूट्रल का जो है वो बीच में बता रहा है, यानी कि गियर शिफ्ट इंडिकेटर बीच में बता रहा है, साइड स्टैंड बता रहा है। और यहाँ से भी आप जो इसके मीटर है उसको देख सकते हैं, जैसे कि एवरेज फ्यूल कंजप्शन देख सकते हैं, एबीएस देख सकते हैं, यहाँ पर ट्रिप मीटर और कुछ सेटिंग्स हैं जो जिसमें जिनको आप यहाँ से कर सकते हैं। टर्न टू टर्न नेविगेशन वगैरह भी यहाँ से आप देख सकते हैं। तो सिंगल हैंडल बार है, हैजर्ड लाइट का स्विच है, यहाँ आप देख सकते हैं। कंट्रोलिंग बढ़िया है, तो फंक्शंस अच्छे हैं और कंट्रोलिंग वगैरह काफ़ी सारी चीज़ें आप यहाँ से बटन्स की मदद से कर सकते हैं। साथ में यहाँ पर कुछ ग्राफिक्स हैं जैसे कि Vitpilen के, तो ये थोड़ा यूनिक लगता है। साथ में सीट की बात कर लें तो सीट आरामदायक होने वाली है, सिंगल सीट है, फ्रंट और पिलियन के लिए दोनों के लिए कुशनिंग बढ़िया होने वाली है। यहाँ आप देख सकते हैं काफ़ी लंबी सीट यहाँ पर दी है और साथ में आपको एक सिंगल ग्रैब रेल देखने के लिए मिल जाएगी टेक्निकली। और यहाँ पर आप देख सकते हैं एलईडी टर्न ऑन इंडिकेटर है, एलईडी टेल लाइट देखने के लिए मिल जाएगी। वहीं ड्यूक की बात करें तो यहाँ पर स्प्लिट सीट है, एक थोड़ी सी ऊंची है, एक थोड़ी सी नीचे है, स्प्लिट ग्रैब रेल देखने के लिए मिल जाएगी। दोनों की हालांकि कुशनिंग बढ़िया है, ऐसा नहीं है कि कुछ नहीं इसकी अच्छी ना हो। और साथ में यहाँ पर जब आप ऑन करेंगे तो यहाँ पर आपको एलईडी टेल लाइट देखने के लिए मिल जाएगी, एलईडी टर्न ऑन इंडिकेटर। तो रियर का जो प्रोफाइल है वो कुछ इस तरीके से होने वाला है। स्प्लिट ग्रैब रेल है, यहाँ पर सिंगल ग्रैब रेल और सिंगल सीट होने वाली है, तो थोड़ा सा कहीं ना कहीं ज़्यादा कंफर्टेबल होने वाली है Vitpilen, लेकिन इसकी सीट की हाइट ज़्यादा है। टायर के साइज़ की बात कर ले तो 150, 60 और 17 इंची का टायर ब्लैक एलॉय व्हील के साथ आने वाला है। एक चौड़ा टायर है। यहाँ पर आपको ड्यूअल चैनल एबीएस और 270 एमएम की डिस्क की प्लेट, सिंगल एग्जॉस्ट देखने के लिए मिल जाएगा और बड़ा सा W F X suspension rear में लगा है यार सिंगल, तो ये काफ़ी बढ़िया चीज़ है यार। और यहाँ पर लुक्स आप देख सकते हैं, एक बढ़िया रेट्रो लुक आपको फील कराएगी। वहीं यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे में आपको क्या क्या मिलता है, तो जैसे कि यहाँ पर आपको फुट गार्ड वगैरह देखने के लिए मिल जाएंगे, साड़ी गार्ड भी मिल जाएगा दोनों में ही। टायर की बात कर लें इसकी ड्यूक की तो दो एक सौ पचास, साठ और सत्रह इंची का टायर, दो सौ सत्तर एम एम की डिस्क प्लेट जो ए बी एस के साथ आती है, सिंगल मोनोशॉक सस्पेंशन देखने के लिए मिल जाएगा डब्ल्यू एफ एक्स में, सिंगल एग्जॉस्ट लगा है और साथ में ड्यूअल चैनल एबीएस होने वाला है। इसमें भी ऑरेंज कलर के एलॉय व्हील, तो ऑरेंज ब्लैक और ब्लू का जो कॉम्बिनेशन है वो अपने आप में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है, शानदार लगता है। लेग गार्ड वगैरह दोनों ही गाड़ियों में आपको देखने के लिए मिल जाएगा। फ्रंट टायर की बात करें तो एक सौ दस सत्तर सत्रह इंची का टायर, तीन सौ एम एम की डिस्क प्लेट होने वाली है। बड़े से यहाँ पर एबीएस की प्लेट यहाँ पर लगी है, आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से होने वाली है। वहीं यहाँ पर भी आपको सेम टायर मिलने वाला है और यहाँ पर आपको black alloy wheel, cover up mudguard देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पर आपको बड़ी सी एबीएस की प्लेट देखने के लिए मिल जाएगी, रिफ्लेक्टर देखने के लिए मिल जाएगा। तो डिज़ाइन दोनों का ही बढ़िया होने वाला है। यहाँ पर देख सकते हैं ब्लैक एलॉय व्हील अपने आप में अच्छा लगता है और ऑरेंज एलॉय व्हील का ब्लैक और ब्लू के साथ कॉम्बिनेशन और भी ज़्यादा अच्छा लगता है। खैर आपको कौन सी गाड़ी पसंद है मित्रों, क्या आपको पसंद है Vitpilen या फिर आपको पसंद है Duke 250? दोनों ही बाइक्स की कुछ अपने आप में यार अच्छी बातें हैं, प्रॉस हैं, कुछ किसी के प्रॉस हैं, दोनों में ही कुछ ना कुछ प्रॉस कौन से। तो खैर आपको कौन सी बाइक पसंद है मित्रों, कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको पसंद है Duke 250 या फिर आपको पसंद है Vitpilen 250। आज के लिए इतना ही यार, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।